हेलो बच्चों, कैसे चल रही है सभी की पढ़ाई? आई होप सभी अच्छे से मन लगा के पढ़ रहे होंगे। बच्चों, आज की क्लास के अंदर हम लोग कंस्ट्रक्शंस चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। साथ साथ जैसे जैसे मैं बना रहा हूँ वैसे वैसे बनाते रहो, सब क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इस चैप्टर के अंदर हमें आखिर पढ़ना क्या-क्या है। तीन कंस्ट्रक्शंस हम लोगों को करनी है। सबसे पहली, divide a line segment in the given ratio. एक लाइन हमें दी रहेगी और उसको हमें एक डेफिनेट रेशियो के अंदर डिवाइड करना होगा। दूसरा टॉपिक जो है वो है construct a triangle similar to a given triangle. एक ट्राइंगल दिया रहेगा, उसके ही सिमिलर दूसरा ट्राइंगल बनाना होगा, स्केल फैक्टर दिया रहेगा हमें। और construct the tangents to a circle, और एक सर्कल पर हमें टेंजेंट बनानी होगी। Circles चैप्टर के अंदर हम लोगों ने सीखा है ना टेंजेंट क्या होती है, तो अब यहाँ पर हमें उन टेंजेंट्स को ड्रॉ करना पड़ेगा। और अब खास बात क्या है कि 2021 एग्ज़ाम के लिए जैसा कि सिलेबस रिड्यूस हो गया है, तो इसमें से हमें सारे टॉपिक नहीं पढ़ने हैं। तो सीबीएसई ने सेकंड जो टॉपिक है इसको कट करवा दिया है। तो इसके ऊपर अपनी एनसीईआरटी में सभी मार्क कर लो, एक्सरसाइज 11.1 तक पेज नंबर 220 पर एनसीईआरटी के अंदर ये सब डिडक्ट हो चुके हैं, कट हो गए हैं 2021 एग्जाम के लिए। उसके अलावा बाकी जो एनसीईआरटी में दिया हुआ है एक्सरसाइज 11.2 और 11.1 का ये फर्स्ट क्वेश्चन, ये कोर्स के अंदर है, इनको पढ़ना है। समझ में आ गई बात? तो फिलहाल मैं जो है वही पढ़ाऊँगा जो इस बार 2021 एग्ज़ाम में आने वाला है। बाकी की जो इसकी वीडियो बच जाएगी, यानी इन वाले पार्ट्स की, अगले साल तो ये आएंगे ही, तो फिर मैं इनको अलग से बना के बाद में इस पूरी सीरीज़ के अंदर, प्लेलिस्ट के अंदर इनको भी ऐड कर दूंगा। अभी फ़िलहाल के लिए वही बताएंगे जो इस बार 2021 एग्ज़ाम के अंदर पूछा जाएगा, उसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से समझेंगे। अब दूसरा जो इम्पोर्टेंट बात है कि ये कंस्ट्रक्शन चैप्टर लगभग आएगा कितने का, कितने मार्क्स का पूछा जाएगा, तो 4 से 6 मार्क्स का एग्जाम के अंदर आएगा। स्कोरिंग चैप्टर है, इसमें हमारे मार्क्स बढ़िया बन जाएंगे। आसान सी चीज़ें हैं, उनको बना करके आराम से हम 4 से 6 मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में सबसे पहले हमें 7.6 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करनी है and divide it in the ratio five ratio eight. फिर उसको फाइव रेशियो एट में डिवाइड कर देना है। मेजर द टू पार्ट्स, उन दोनों पार्ट को मेजर कर लेना है। सबसे पहले हम 7.6 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो ये हमने बनाई 7.6, बिल्कुल उतनी बनानी है जितना है, 7.6 सेंटीमीटर की लाइन। इसका नामकरण कर देते हैं, ये होगी हमारे पास ए बी। अब फिर क्या करना है भाई, बी पॉइंट पर एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है। क्या करना है? एक्यूट एंगल ड्रॉ। तो एक्यूट एंगल क्या होता है? जो 90 डिग्री से कम हो, ठीक है, 90 डिग्री से कम जितने भी एंगल होते हैं वह एक्यूट में आएंगे। तो हम यहाँ पे 60 डिग्री का ड्रॉ कर लेंगे। अब हम कोई भी कर सकते हैं ना, मैंने कहा एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है, चाहे 40 का करो, चाहे 50, चाहे 60, चाहे 70, चाहे 80, कुछ भी करो, जो तुम्हारी मर्जी हो। लेकिन मैं यहाँ 60 का करूँगा <laughs> क्योंकि 60 का करने के लिए मैं इसलिए तुम्हें कह रहा हूँ कि 60 का करो, क्योंकि 60 का ड्रॉ करना सबसे आसान होता है। ये बनाई हमने एक आर्क इस तरह से, फिर कंपास को बंद नहीं करेंगे, यहाँ पे रखेंगे और ये कट लगा देंगे यहाँ पे। ये बन गया 60 का एंगल। यहाँ से जो लाइन जाएगी हमारी इस तरह से, ये वाली, ये लाइन कितने डिग्री की है भाई? 60 डिग्री का एंगल जा रहा है ये, ये बन गया 60 डिग्री का एंगल। तो ये आसान है ना, तो इसलिए 60 डिग्री का कह रहा हूँ मैं। अब यहाँ 60 डिग्री का बनाया तो इधर ए पर भी 60 डिग्री का ही बनेगा, लेकिन वो बनेगा नीचे की तरफ, एक एंगल ऊपर की तरफ, एक एंगल नीचे की तरफ, इस तरह से। कंपास बंद नहीं करना, यहाँ पे रखा और ये लगा दी एक कट। ये कट किसका लगा भाई? 60 डिग्री का। यहाँ पे मार्क करो बिल्कुल आराम से और यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लो। देखो इस लाइन के पैरेलल जाएगी ये, बिल्कुल ध्यान रखना, क्योंकि हमने दोनों एंगल इक्वल बनाए हैं। अगर हम अल्टरनेट एंगल्स को इक्वल कर दें तो लाइंस क्या होंगी? यस, पैरेलल हो जाएंगी। ये बनाई हमने इधर लाइन। दोनों लाइंस क्या है? पैरेलल, क्योंकि हमने ये भी 60 डिग्री बनाया है, ये भी 60 डिग्री बनाया है। अल्टरनेट एंगल्स इक्वल हो गए हैं, यानी लाइंस कैसी हो जाएंगी बच्चों? पैरेलल। अब पेपर में इनको पैरेलल ही बनाना, बिल्कुल इस तरीके से, टेढ़ी मेढ़ी मत कर देना, वरना देखते ही मार्क्स नहीं मिलेंगे, बस कट ही हो जाएगा। तो ये हमने बना दिया। अब क्या करना है सर? अब देखो <clears throat> अभी तक हमने ए बी ड्रॉ करी 7.6 सेंटीमीटर की, और अब हमें क्या करना है, इसको 5 रेशियो 8 में डिवाइड करना है, ठीक है। ये हमारा रेशियो हो गया। चलो भाई देखो कितना आसान है। पहले क्या आया? 5, पहले 5 आया है, तो हम यहाँ ए वाली लाइन पर 5 आर्क लगाएंगे। पहले ए आ रहा है कि बी आ रहा है? पहले आ रहा है ए। ऐसे यहाँ पर रेशियो पहले कौन सा आ रहा है? 5 आ रहा है कि 8 आ रहा है? पहले आ रहा है 5, तो ए वाली लाइन पे 5 और बी वाली लाइन पे 8 कट लगेंगे। देखो किस तरह से, ए वाली लाइन पर 5 कट। कंपास में अपनी मन मर्जी की रेडियस ले लो, जितनी भी लेनी है, जितनी चाहें उतनी ले सकते हैं। तो मैंने इतना ओपन कर लिया। अब यहाँ पर मैं लगाऊंगा 5 आर्क पूरी, वन टू थ्री फोर और ये फाइव। अब कंपास को बंद नहीं करना बिल्कुल भी, जितने रेडियस से यहाँ लगाई थी उतने ही रेडियस से यहाँ पर लगेंगी। यहाँ कितनी लगेंगी? एट आर्क। यहाँ पर एट आर्क, एक दो तीन, फिर इस पर रखेंगे चार पाँच छः सात, और ये भाई बाहर निकल गया तो हमें लाइन को बढ़ाना पड़ेगा, इसको एक्सटेंड कर देंगे। कितनी हो गई थी? One two three four five six seven. यहाँ लगा हुआ ये एट्थ वाली आर्क, ये काम हो गया पूरा। अब इनका नामकरण, ये ए है तो इससे अगले वाली ए वन, फिर ए टू, ये ए थ्री, ये ए फोर और ए फाइव। ऐसे ही B, B one, B two, B three, B four, B five, B six, B seven और बी एट। अब क्या करना है, अब फाइव वाला कट और एट वाला कट, इन दोनों को हमें ज्वाइन कर देना है बस। कंस्ट्रक्शन कंप्लीट, बिल्कुल साफ सुथरी कंस्ट्रक्शन हो एक ही बारी में। ये बन गया, अब परफेक्ट है। तो यहाँ पर ये पॉइंट मिल गया हमें एक्स, ठीक है, जहाँ पे ये लाइन ने ए बी को इंटरसेक्ट किया, ये पॉइंट हो गया एक्स। तो बच्चों A X ratio X B हो गया कितना, five ratio eight, five ratio eight. अब उसने कहा था मेजर कर दो, लो भाई मेजर कर देंगे। यहाँ पे ए एक्स कितनी है, एक्स बी कितनी है, हम फाइंड कर लेंगे। तो स्केल से मेजर करके बताना है कि ये दोनों है कितनी। देखो ध्यान से, ए एक्स कितनी आ रही है, two point nine, two point nine centimetre, और X B four point five six seven, yes.
4.7 सेंटीमीटर हमारे पास ये आ रही है। अब कई बच्चे क्या करते हैं ना, वो भूल जाते हैं। जैसे यहाँ पर इस क्वेश्चन में कहा था लेंथ 7.6 सेंटीमीटर की लाइन बनाओ, फाइव रेशियो एट में डिवाइड करो, फिर बाद में ये लिखा था मेजर द टू पार्ट्स। ऐसे ही बोर्ड्स में आ गया तो वो इतना तो कराएंगे यहाँ तक का, ये बाद का भूल जाएंगे करना, भाई मार्क्स कट जाएंगे ऑब्वियस है। इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और ध्यान रखना है कि लास्ट में कहाँ तक हमें आंसर निकालना है। तो ये कंस्ट्रक्शन हमारी पूरी हो गई। एक ही क्वेश्चन में है एनसीईआरटी में इससे रिलेटेड, एक बार फिर से इसको देख लेते हैं। ये ईजीएस्ट मेथड है किसके लिए, किसी लाइन को दिए हुए रेशियो में डिवाइड करने के लिए। एक मेथड और होता है पर उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि वो थोड़ा टिपिकल लगता है बच्चों को, तो मैंने यहाँ पे ईजी वाला बताया है। तो इसको कैसे किया हमने, फटाफट से देख लेते हैं। हमें 7.6 सेंटीमीटर की लाइन बनानी थी और उसको फाइव रेशियो एट में डिवाइड करना था बच्चों। तो हमने 7.6 सेंटीमीटर की ए बी बनाई। फिर क्या किया हमने, एंगल बी बनाया 60 डिग्री का ऊपर की तरफ, और एंगल ए भी 60 डिग्री का बनाया नीचे की तरफ। 60 डिग्री ही क्यों बनाया, क्योंकि वो कंपास से बनाना आसान रहता है, झट से बन जाता है, इसलिए हमेशा यहाँ पे 60 60 डिग्री ही बनाना है तुम लोगों को। ये बना दिया। उसके बाद पहले 5 आया तो पहले वाली लाइन पर 5 कट लगा देंगे बिल्कुल इक्वल। फिर दूसरे नंबर पे 8 है तो दूसरे वाले नम-, दूसरे वाली लाइन पर 8 कट लगाएंगे बिल्कुल इक्वल इक्वल, जितने यहाँ लगाए थे उसी से उतने ही रेडियस के साथ यहाँ पे लगेंगे। लास्ट में हमें 5 वाले को और 8 वाले को ज्वाइन कर देना है, तो हमने यहाँ ए फाइव को ए एट से स्केल रख के ज्वाइन कर दिया। तो ये जो लाइन आई, ये लाइन ए बी को कट करके जाएगी। यहाँ पे ये कट किया इसने, हमने मान लिया ये एक्स पॉइंट है, तो ए एक्स रेशियो एक्स बी कितना हो गया, फाइव रेशियो एट हो गया। कंप्लीट हो गई कंस्ट्रक्शन हमारी, ठीक है। ये चीज़ है। अब स्टेप्स ध्यान रखना, इसके स्टेप्स भी आते हैं, स्टेप्स ज़रूर लिखने हैं पेपर के अंदर, अदरवाइज मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे, ध्यान रखना बात को। स्टेप्स लिखने का मैं तरीका बता देता हूँ, बहुत आसान है। स्टेप लिखना तो सबसे आसान काम है। स्टेप को याद नहीं करने होते, बस हमने जो जो बनाया है ना वही हमें लिख देना है, वही हमें लिख देना है। तो स्टेप लिखना कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। तो फटाफट से लिख लेते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन। कई बच्चे स्टेप्स लिख के आना भूल जाते हैं और उनके फिर मार्क्स कट जाते हैं, ऑब्वियस है, फुल आउट ऑफ फुल नहीं स्कोर कर पाते। सबसे पहले बच्चों इसमें हमने क्या किया था, हमने ए बी लाइन ड्रॉ करी थी ना। देखो कुछ भी याद नहीं रखना, जो किया बस वही लिखते रहना है। Draw A B is equals to seven point six centimetre, ये हमने सबसे पहले किया था। फिर हमने क्या किया था, दूसरे स्टेप में एंगल बी बनाया था 60 डिग्री का। Draw angle B is equals to 60 degree, ठीक है। ये हमने ऊपर की तरफ बनाया ना, तो अपवर्ड लिख दो यहाँ पर।
And angle A, angle A भी हमने 60 का बनाया, ये हमने नीचे की तरफ बनाया तो आगे लिख दो डाउनवर्ड्स, तो कितना आसान है। फिर हमने क्या किया था, इस ए वाली लाइन पर हमने ये कट लगाए थे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको एम कह देते हैं पॉइंट को, और ये पॉइंट ले लेते हैं यहाँ पे एन, तो लिखने में आसानी रहेगी। तो तीसरे पॉइंट में on line A M cut equal arcs, A M line पर इक्वल आर्क कट करो, कितनी, 5, cut equal arcs A A one A A one is equal to A one A two, ऐसा ही तो है, is equals to A two A three is equal to बनाई हमने ए थ्री ए फोर के, और इक्वल टू बनाई ए फोर ए फाइव के, ठीक है, ये हमने लिख लिया। इसके बाद हमने क्या किया भाई, फोर्थ स्टेप में on line B N, on line B N cut equal arcs, यहाँ पे बी बी वन इक्वल बनाई है बी वन बी टू के equal to B two B three equal to, फिर चलते चलते हम लोगों ने लास्ट में बनाई B seven B eight, B seven B eight. फिर सबसे लास्ट में क्या किया था हमने, ए फाइव को और बी एट को ज्वाइन कर दिया था, तो join A five and B eight, यहीं के यहीं सब याद हो जाएगा बिल्कुल माइंड में एकदम परफेक्ट, ध्यान से देखोगे तो। Join A five B eight, इनको हमने ज्वाइन कर दिया। लास्ट में लिख दो so A X ratio X B is equals to five ratio eight, बस हो गया पूरा। इस तरह से हमें स्टेप्स लिखने हैं, तब फुल आउट ऑफ फुल, बिल्कुल साफ सुथरी कंस्ट्रक्शन हो, कोई भी उसमें हमने डबल लाइन ना बनाई हो, एक्स्ट्रा आर्क ना लगाई हो, बिल्कुल क्लीन बनाई हुई होनी चाहिए कंस्ट्रक्शन, और स्टेप्स लिखे होने चाहिए, तो full out of full marks मिलते हैं। तो आई होप सभी को क्लियर हो गया होगा। अब एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा क्वेश्चन समझ के और कर लेते हैं इसी तरह का, तो इसको सभी फटाफट ट्राई करके देखो, मेरे साथ साथ बनाओ। यहाँ पे ये एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन हम ले रहे हैं, draw A B is equals to eight centimetre and divide it in the ratio five ratio three, ठीक है, eight centimetre five ratio three. A B बनानी है एट सेंटीमीटर की, divide A B in the ratio five ratio three.
चलो भाई ए बी बनाएंगे फटाफट से 8 सेंटीमीटर। ये बनी हमारी ए बी 8 सेंटीमीटर की। इससे आसान क्वेश्चन क्या हो सकता है, ए बी। फिर क्या सिखाया था, 60 60 डिग्री के एंगल बनेंगे, फटाफट से बना देंगे दोनों पॉइंट पर, ए पर भी बी पर भी 60 60 डिग्री। ये लगाया और यहाँ रख के ये लगा दिया 60 डिग्री। इसी तरह से ए पॉइंट पर बनेगा, लेकिन नीचे की तरफ ये बनाया हमने आर्क और यहाँ रख के ये लगा दिया 60 डिग्री का। लाइन ड्रॉ कर लेंगे फटाफट से। पहले ये पॉइंट मार्क किया करो ये है क्या, फिर उसके बाद लाइन। कुछ बच्चे ऐसे ही चला देते हैं पेंसिल, तो उनका हल्का फुल्का सा इधर उधर हो जाता है, बाद में पता लगता है। पॉइंट बना के फिर देखो यहाँ पे ये आर्क आई ना, ये कट लगा, तो यहाँ पॉइंट बनाएंगे। पहले ये बनाया हमने छोटा सा पॉइंट, तो हमें विजिबल रहेगा कि हमें लाइन को कहाँ से लेके जाना है, यहाँ से। और ये दोनों क्या होनी चाहिए, पैरेलल दिखनी चाहिए बिल्कुल, तो इसी तरह से बनाएंगे। ये बना दी हमने दोनों पैरेलल भाई। इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं क्योंकि हमें 5 आर्क लगानी है, है ना। चलो अब, अब, अब 5 रेशियो 3, यानी पहले वाली लाइन पे 5 आर्क लगेंगी। पहले वाली कौन सी लाइन है, ए वाली। ए पहले आता है ना, बी बाद में, तो ए वाली लाइन पर 5 आर्क, बिल्कुल इक्वल आर्क, 1 2 3 4 5 हो गया। दूसरे वाली लाइन पर 3 आर्क लगानी है, 1 2 और 3। लो भाई अब इसको कर देंगे mark A one, A two, A three, A four और ए फाइव। फिर ये बच्चों बी वन, बी टू और बी थ्री। लास्ट में क्या करेंगे, बी थ्री और ए फाइव को यस ज्वाइन कर देंगे। ये रखा हमने स्केल, ये पॉइंट्स मार्क किए और ये कर दिया इनको ज्वाइन। तो ये लाइन जो जाएगी ये ए बी को कट करके जाएगी, इस पॉइंट को ले लेंगे एक्स, और बच्चों here A X ratio X B कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 5 रेशियो 3। यस, बस ये हो गया हमारा स्टेप्स, जैसे अभी लिखने बताए पिछले क्वेश्चन में उसी तरह से इसके लिख लेने हैं। आई होप सभी को ये बड़े अच्छे से आ गई होगी कंस्ट्रक्शन, मैंने पूरी डिटेल में बताई है, ठीक है। इससे आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट पार्ट के अंदर, उसमें हम लोग सीखेंगे टेंजेंट कैसे कंस्ट्रक्ट की जाती है सर्कल के ऊपर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और मैक्सिमम मार्क्स के अंदर पूछा जाता है। उसको करेंगे नेक्स्ट पार्ट में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।